Sachin Tendulkar is the dash batsman in the world.
Orange will learn some lessons here in the second innings. Just like that. Now this is Tendulkar that we've seen.
Tendulkar की यहाँ तुलना किससे हो रही है? किसी से हो रही है क्या? नहीं। कहना चाह रहा है लेखक कुछ कि दुनिया भर के बैट्समैन से कुछ है वो।
That's intentional. That's gone the distance, it looks like.
तो क्या बोलेंगे?
Six signal.
क्योंकि तुलना नहीं हो रही है तो सुपरलेटिव डिग्री आएगा।
And that gets the crowd on his feet.
और साथ ही एक चीज़ और देखिए, जब सुपरलेटिव डिग्री आती है, उसका उपयोग होता है तो सुपरलेटिव डिग्री के पहले द लगता है।
So some hostility. Intentional. Have a look at that.
मैंने आपको पहले बताया था, सुपरलेटिव डिग्री के पहले द लगता है।
Using the pace of Edwards. Second time he's cleared the boundary with that shot.
तो Sachin Tendulkar is the best batsman in the world, is the best batsman in the world, right?
The umpire goes upstairs, but that's going to be six. There he goes, points towards the sky.
Next sentence, it's a beautiful sentence, ध्यान से सुनिए उसको।
14 off the
The pen is dash than the sword. The pen is dash than the sword. Sword मतलब तलवार, S W O R D, sword यानी तलवार। अब क्या, क्या मुहावरा क्या है ये? हिंदी में आपने सुना होगा कलम बड़ी या तलवार, सुना है? कलम बड़ी या तलवार, इस पे बहुत वाद विवाद होता है अच्छे कॉलेजेस स्कूल्स में। और एक ग्रुप का कहना होता है कि कलम ज़्यादा ताकतवर है, एक का कहना होता है तलवार ज़्यादा ताकतवर है। ताकतवर के लिए क्या शब्द है अंग्रेजी में? Might, M I G H T, might यानी ताकत, क्षमता, ताकत। Might, mightier, mightiest, might, mightier, mightier. So the sentence is the pen is, तुलना हो रही है दो एक से ही, the pen is mightier than the sword. Remember comparison हो रहा है तो कंपैरेटिव डिग्री आएगा। Pen is mightier than the sword, कलम तलवार से ज्यादा शक्तिशाली है, ऐसा यहां कहना है, right. Next is the Pacific is, the Pacific is dash than any other ocean, than any other ocean. The Pacific क्या है? आखिरी में ओशन लिखा हुआ है, मतलब पैसिफिक भी एक ओशन है, क्योंकि तुलना एक ही समान, समान वस्तु से होती है, तो ये उससे, उस ओशन से बड़ा है, छोटा है, ऐसा कुछ कहना चाह रहा है। तो ओशन की तुलना ओशन से ही है, समुद्र की तुलना महासागर की तुलना महासागर से ही होगी। तो Pacific is an ocean, in English Pacific Ocean, जिसे हिंदी में कहते हैं प्रशांत महासागर, जो उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के बाएं साइड है, पश्चिम में है, उसे कहते हैं प्रशांत महासागर। सो पैसिफिक इज, अब देखिए सेंटेंस क्या बन रहा है, Pacific is dash than any other ocean, क्या होगा?
Then आया फिर तो second form. Pacific is deeper than any other ocean. Pacific is bigger than any other ocean. किसी और ओशन की तुलना में ज़्यादा बड़ा है। इसको दूसरे तरीके से हम कह सकते हैं, यदि ये सेंटेंस यहाँ सेकंड कंपैरेटिव से बना है तो उसमें क्या बना है? The Pacific is bigger than any other ocean. मतलब क्या हुआ? पैसिफिक सबसे बड़ा है। तो हम ये भी कह सकते हैं the Pacific is the biggest ocean of all. तो देखिए, एक ही मीनिंग को हम दो अलग-अलग डिग्री का उपयोग करते हुए कैसे बोल सकते हैं। The Pacific is the biggest ocean of all. Next, honour. Honour यानी सम्मान, ओनर नहीं, ऑनर। एच यहाँ साइलेंट है, H O N O U R, honour नहीं बोलते, ऑनर। ऑनर यानी सम्मान। Honour is dash to him than life. अब then आया, जीवन से ज़्यादा सम्मान क्या होता है? महत्वपूर्ण होता है। जीवन से ज़्यादा सम्मान बड़ा होता है। जीवन से ज़्यादा सम्मान, अ, ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहता है कई लोगों के लिए। तो इनमें से कोई सा शब्द आपको डालना है। Honour is dearer to him than life. Honour is dearer to him than life. Dearer मैंने आपको बताया था, प्यारा, ज़्यादा प्यारा। सम्मान जो है वह जीवन से उसके लिए ज़्यादा प्यारा है। Honour is dearer to him, right. The next is the Eiffel Tower is dash than Qutub Minar. The Eiffel Tower, Eiffel Tower कहाँ है? एफिल टावर आपने देखा होगा, एक ढांचा लोहे का जो ऊपर बहुत पॉइंटेड है और नीचे काफ़ी चौड़ा हो जाता है, बहुत चौड़ा हो जाता है। एफिल टावर है पेरिस में, जो फ्रांस की राजधानी है। तो एफिल टावर की तुलना कुतुब मीनार से हो रही है। The Eiffel Tower is dash than Qutub Minar. तो या तो एफिल टावर कुतुब मीनार से ज़्यादा ऊंचा है या कुतुब मीनार से कम ऊंचा है। तो आपको कम ऊंचा या ज़्यादा ऊंचा के लिए बोलना है। Answer is Qutub Minar is taller than, the Eiffel Tower is taller than the Qutub Minar. Eiffel Tower is taller than, taller, तो second form, second degree. Let us take two, three more examples. One is, uh, Balu is the, Balu is the dash bowler among the 11, in the 11. Balu is the dash bowler in the 11. यहाँ then तो है नहीं और ना ही किसी एक से तुलना है, तो कौन सी डिग्री आएगी? सुपरलेटिव, यानी उत्तमावस्था। और क्या आएगा? बॉलर, बालू के बारे में क्या कहना चाह रहा है लेखक इस सेंटेंस में?
सबसे अच्छा बॉलर। बालू जो है 11 लोगों में सबसे अच्छा the best bowler. Balu is the best bowler among 11, right. Next is Ooty. Ooty आपने सुना है, एक बहुत सुंदर रमणीय स्थल से ज़्यादा मौसम के कारण वो शहर जाना जाता है, कर्नाटक में है, भारत के कर्नाटक राज्य में है ऊटी। और Ooty is also famous for coffee and tea plantation. Bharat की बहुत बड़ी मात्रा में चाय और कॉफ़ी वहाँ उसकी पैदावार होती है। Ooty is dash than Chennai. अब then आ गया तो सेकंड फॉर्म ही लगाना है, तो क्या बोलेंगे? या तो वो सुंदर है, या बड़ा है, या छोटा है, या बेकार है, या खराब है। Put any word, but that has to be of which form? Comparative degree, second form, उत्तरावस्था. So you can write down, Ooty is more beautiful than Chennai. The last sentence we take is, Mount Everest is the dash peak of the Himalayas. यहाँ पे क्या आंख बंद करके आप तीसरी अवस्था लिख सकते हैं। क्यों? क्यों आंख बंद करके मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जो डैश है उसके पहले द लगा हुआ है, और द जो है वो कब लगाते हैं? जब थर्ड फॉर्म रहता है। ADJECTIVE में थर्ड फॉर्म यदि आता है, the best, the most, the tallest, the highest, the lowest, the biggest, the fattest, the जब आता है तो हमेशा थर्ड फॉर्म आता है ADJECTIVE का। तो यहाँ पे आप थर्ड फॉर्म लगा सकते हैं। तो क्या बना? Mount Everest is the tallest peak of the Himalaya. Peak यानी पर्वत, चढ़ाई। तो इस प्रकार we have again done a small exercise of using comparative and superlative, trying to understand that deeper. Hope we are more clear on this concept now. Still further on, the same way, with more sentences out here. He is one of the, he is one of the dash speakers in Punjab. क्या आएगा? दी आया है तो third form. He is one of the best speakers in Punjab. He is one of the best speakers in Punjab. Right? Who was the dash general? Who was the dash general? Alexander or Caesar? Caesar एक बहुत प्रसिद्ध जनरल था ग्रीक मैथोलॉजी में, और अलेक्जेंडर का नाम तो आपने सुना ही है, जिसे हिंदी में सिकंदर महान कहते हैं। तो सवाल पूछ रहे हैं, who was the dash general, Alexander और सीजर? तो क्या बोलेंगे? Who was the greatest general, नहीं, क्योंकि तुलना केवल दो में हो रही है। तुलना किसमें हो रही है? दो में हो रही। यद्यपि वहाँ दी लिखा हुआ है, पर तुलना केवल दो में है। तो जब केवल दो के बीच तुलना है तो सेकेंड फॉर्म आता है। Who was the greater general? Who was the more famous general? Alexander और Caesar. So the second form will come. Dash. The dash fables are attributed to Aesop. The dash fables are those attributed to Aesop. देखिए ईसप की स्पेलिंग ए ई है, A E S O P. Aesop की कहानियां हमने बहुत पढ़ी होंगी, जैसे तेनालीराम की कहानियां होती थी, जैसे बीरबल के चुटकुले होते हैं, ऐसी ईसप की कहानियां होती, बहुत प्रसिद्ध कहानियां हैं विश्व इतिहास में, विश्व साहित्य में। तो यहाँ सवाल यह है, the dash of fables यानी कहानी, ये अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया है, फेबल्स यानी कहानी। The dash fables are those attributed to Caesar. अब यहाँ पे कोई तुलना है क्या? किसी से ईसप की तुलना हो रही है क्या? नहीं हो रही है। तो it has to be third form. The best fables are those, the most interesting fables are those, the best, the most interesting, which are attributed to Aesop. जो ईसप से जुड़ी हुई हैं वो सर्वश्रेष्ठ कहानियां कही जाती हैं। Next is the Arabian Nights. ये भी साहित्य की बहुत प्रसिद्ध, अ, किताब है, कहानियों का पुलिंदा है, भंडार है। The Arabian Nights is perhaps, perhaps माने शायद, the Arabian Nights is perhaps the best story book. Why the? Because there is no comparison with another one. किसी दूसरे के साथ तुलना इसमें नहीं की गई इस वाक्य में, और कंपैरेटिव तो हमेशा दो की तुलना के बीच में आता है, तो यहाँ नहीं है, इसलिए हमने क्या लिखा है, the Arabian Nights are perhaps the best story book. Next is cloud float in the sky. Cloud यानी बादल, फ्लोट यानी बहना, सतही बहना, सतह में बहना। Clouds float in the sky because they are dash than the air. Than आया तो then में क्या होगा? Second, because they are lighter than the air. वो फ्लोट करते हैं क्योंकि हवा से हल्के हैं। हवा से भारी होते तो फ्लोट नहीं करते, फिर वो बैठ जाते। तो they are lighter than the air. Next is last one we do it. It is good to be clever. It is good to be clever.
but dash to be industrious. क्या आएगा यहाँ पे? अब यहाँ तुलना हो रही है, क्लेवर होना अच्छा है कि मेहनती होना अच्छा है। इंडस्ट्रियस मतलब मेहनती। It is good to be clever but dash to be industrious. तो मेहनत की तुलना किससे हो रही है? क्लेवर से, दिमाग से, बुद्धि से। ज्यादा अच्छा क्या है? It is good to be clever but it is better to be industrious. केवल दिमाग हो और मेहनत नहीं कर रहा हो तो कुछ मिलेगा, हासिल होगा? नहीं। मेहनती होना ज़्यादा ज़रूरी है। मेहनत करें तो कम दिमाग वाले भी बहुत ऊपर पहुंचते हैं। कहते हैं ना कि असफल होना सफलता की पहली कुंजी है। असफल होना सफलता की पहली कुंजी है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, बड़े-बड़े उदाहरण हैं जहां असफलता ने उनको सफलता पे पहुंचाया, सफलता के पायदान पर पहुंचाया। So here is a very important sentence for you that it is good to be clever but it is better to be industrious. मेहनती होना ज़्यादा अच्छा है। अभी दो तीन उदाहरण देते हुए मैंने आपको बताया था कि कैसे कंपैरेटिव डिग्री के बने हुए सेंटेंस को उसके अर्थ को बिना बदले हम सुपरलेटिव डिग्री में कैसे यूज कर सकते हैं। कंपैरेटिव डिग्री का उपयोग करते हुए हम सुपरलेटिव डिग्री के बने हुए सेंटेंस को कैसे बिना मीनिंग बदले बदल सकते हैं, बिना अर्थ बदले। वही एक्सरसाइज अब यहाँ हम थोड़ा और करते हैं। How we can say the same thing in two different ways. One way by using superlative, other way by using comparative, both having the same meaning. Very simple. उदाहरण के लिए लेड जो है वो सभी धातुओं में सबसे ज्यादा भारी है। और दूसरा वाक्य क्या है? सब लेड जो है वो सभी धातुओं में सबसे ज्यादा भारी, ये तो पहला हो गया। दूसरा है लेड जो है वो अन्य धातुओं से ज्यादा भारी है। पहले में मैंने कहा सभी धातुओं में सबसे ज्यादा भारी, और दूसरे में मैंने कहा अन्य धातुओं में अन्य धातुओं से ज्यादा भारी। तो मैं तुलना कर रहा हूं अन्य धातुओं से ज्यादा भारी, तो अन्य धातुओं से ज्यादा भारी तुलना कर रहा हूं तो then होगा, और then हुआ तो comparative. So here, here is the comparison. Lead is the heaviest of all metals.
Lead is the heaviest of all metals. और कंपैरेटिव क्या हुआ? Lead is heavier than all other metals. Lead is heavier than all other metal. Similarly, Mahabaleshwar is cooler than Panchgani. ये दोनों बहुत प्रसिद्ध भारत, भारत में टूरिस्ट प्लेसेस हैं। Mahabaleshwar is cooler than Panchgani. Mahabaleshwar जो है वो पंचगनी से ज़्यादा ठंडा है। इसको और कैसे बोल सकते हैं कि पंचगनी महाबलेश्वर जितना ठंडा नहीं है। वही मीनिंग हुआ ना, पंचगनी महाबलेश्वर जितना ठंडा नहीं है। और दूसरे में मैंने कहा महाबलेश्वर पंचगनी से ज़्यादा ठंडा है। दोनों का तात्पर्य एक है, दोनों का अर्थ एक है, दोनों को बोलने की शैली अलग अलग है। एक में मैंने कंपैरेटिव यूज़ किया है और एक में मैंने पॉजिटिव डिग्री यूज़ की है। अंग्रेजी में इसको देख लें, Mahabaleshwar is cooler than Panchgani and Panchgani is not so cool as Mahabaleshwar. Cool is the first form, so positive form. Panchgani is not so cool, इतना ज़्यादा ठंडा नहीं है जितना कि महाबलेश्वर। तो ये एग्जाम्पल है आपका कंपैरेटिव बनाम पॉजिटिव। पहला था आपका सुपरलेटिव बनाम comparative. Now let's come to the next one. He is as wise as Solomon. Western literature में, वेस्टर्न माइथोलॉजी में सोलोमन को बुद्धि का प्रतीक माना गया, बुद्धिमत्ता का प्रतीक। बार बार सोलोमन के बारे में जिक्र आएगा और आता है इंग्लिश लिटरेचर में। तो एक वाक्य है, वह सोलोमन जितना ही बुद्धिमान है। ये हो गया पॉजिटिव। वाइज पहला रूप है, wise, wiser, wisest, right. So positive, she is as wise as Solomon. अब इसको हमें कंपैरेटिव में बनाना है, क्या बनेगा? Solomon was not wiser than he is. Solomon was not wiser than he is. उस सोलोमन उससे ज़्यादा बुद्धिमान नहीं था, मतलब वो उतना ही बुद्धिमान था जितना सोलोमन, राइट। तो ये उदाहरण हो गया पॉजिटिव बनाम comparative. Now let's see, Shakuntala is the best drama in Sanskrit. Shakuntala is the best drama. The best क्या हुआ? सुपरलेटिव डिग्री, उत्तमावस्था, द बेस्ट ड्रामा। अब इसको यदि हमको कंपैरेटिव करना है तो क्या बोलेंगे? Shakuntala is better than any other drama.
You are the best player in your school. एक वाक्य है you are the best player in the school. आप अपने स्कूल के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी हैं। इसको हिंदी में दूसरा क्या बोलेंगे? आपसे बेहतर कोई दूसरा खिलाड़ी स्कूल में नहीं है, यही हुआ ना। No other player is better than you. There is no other player better than you in the school, right? तो ऐसे ही यहाँ पर आया, Shakuntala is better than any other drama in Sanskrit. उसका पॉजिटिव क्या होगा? No other drama in Sanskrit is as good as Shakuntala, is so good as Shakuntala. Comparative बनाम positive. Chennai is bigger than most of the other cities. Chennai is bigger than most of the other cities. Most of the cities. Chennai अधिकतर शहरों से बड़ा है। इसको और कैसे बोल सकते हैं? सोचिए थोड़ा सा, दिमाग को इसमें कुरेदना पड़ेगा। चेन्नई बहुत सारे शहरों से बड़ा है, इसको और कैसे बोलेंगे? Chennai is bigger than most other Indian cities. अब इसको पॉजिटिव में यदि बोलना है, very few Indian cities are as big as Chennai. Very few. यदि अधिकतर शहरों से बड़ा है, इसका मतलब कुछ शहर क्या है उससे बड़े हैं, चेन्नई से बड़े हैं। तो very few cities are bigger than Chennai in India. Now let's do last example, and last example is comparative बनाम superlative. Tennyson is not greater than some other poets. Tennyson बहुत प्रसिद्ध कवि हैं इंग्लिश साहित्य के। Tennyson is not greater than some other poets. कुछ अन्य कवियों की तुलना में टेनिसन महानतर नहीं है। उसको ऐसे भी बोल सकते हैं, some poets are not less great than Tennyson. Some poets are not less great than Tennyson. अब इसको सुपरलेटिव बनाना है तो Tennyson is not the greatest of all poems, poets. Tennyson is not the greatest of all poets. पहले जो दो वाक्य बोले उससे स्पष्ट है कि कुछ लोग टेनिसन से बेहतर हैं, इसका मतलब टेनिसन सर्वश्रेष्ठ नहीं है। तो Tennyson is not the greatest, superlative degree use करते हुए कहा है he is not the greatest, he may be one of them but not the greatest. So this is how we can convert superlative into comparative or comparative into positive and positive into superlative without changing the meaning of the sentences, right? So with this, this exercise comes to an end. Now we'll come to the another exercise without changing the meaning. How do we Make sentences. Now let's do some exercise. Try to search for it. What is the answer? किस चीज की एक्सरसाइज? कि कैसे बिना अर्थ बदले हम डिग्री बदलकर वाक्य बना सकते हैं। बिना अर्थ बदले डिग्री बदलकर वाक्य बना सकते हैं, वही जो हमने अभी पहले किया। So here are some example. No planet is so big as Jupiter. No planet is so big as Jupiter. Jupiter जितना बड़ा कोई प्लैनेट नहीं है। क्या बोलेंगे? All other planets are smaller than Jupiter. All other planets are smaller than Jupiter. यहां पे देखिए, no planet is so big positive था, और जब मैंने इसका दूसरा वाक्य बनाया तो अर्थ वही है। और क्या, क्या दूसरा वाक्य था? All other planets are smaller. Smaller कौन सा डिग्री हो गया? कंपैरेटिव। सो पॉजिटिव डिग्री बनाम comparative degree. Next is he would sooner die than tell a lie. He would sooner die than tell a lie. क्या वाक्य हुआ? वह जल्दी मर जाएगा झूठ बोलने के बदले। अब इसका क्या वाक्य होगा, थोड़ा सोचिए, बनाइए इसको। चर्न योर माइंड। चर्न करना मतलब मथना, चर्न करना यानी मथना, मंथन करना। थोड़ा मंथन करिए। Don't get the readymade answers everywhere. So after one sentence, having told you, this is one. I give you few more sentences for you to do exercise on, and that is, India is the largest democracy in the world. क्या करना है आपको इसको? बिना मीनिंग बदले डिग्री बदल सकते हैं। India is the largest democracy, तो कौन सी डिग्री है? सुपरलेटिव डिग्री, उत्तमावस्था, third form, large, larger, largest. अब इसका मीनिंग बिना बदले क्या वाक्य बनेगा? यदि मैं हिंदी में एक वाक्य बना के दे दूं इसी का, India is the largest democracy in the world, Bharat दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। इसको और कैसे बोला जा सकता है? दुनिया का कोई देश, दुनिया का कोई भी देश भारत से बड़ा लोकतंत्र नहीं है। एक तो ये हो गया, दुनिया का कोई भी देश भारत से बड़ा लोकतंत्र नहीं है। यहां भी पॉजिटिव आएगा, लेकिन यदि कंपैरेटिव करना है तो आप क्या बोलेंगे? दुनिया के सभी देश दुनिया के सभी देश भारत के लोकतंत्र से छोटे हैं। तुलना हो गई। तो ये comparative. Now you translate that into English and try to struggle. Samudragupta was one of the greatest Indian kings. Samudragupta was one of the greatest Indian king. Gupta वंश का शासक था समुद्रगुप्त, जिसको हम एकमात्र ऐसा शासक कह सकते हैं जिसने विदेश में अपना साम्राज्य बढ़ाया, विशेष रूप से पूर्वी एशिया की तरफ उसने भारत के लिए काफ़ी क्षेत्र जीते। तो Samudragupta was one of the greatest. अब इसका आपको पॉजिटिव लगा के या कंपैरेटिव लगा के वाक्य बनाना है। Next sentence, the tiger is the most ferocious of all animals. ये वाक्य मैंने बता लिया आपको पहले ही। The tiger is the most ferocious of all animals. Ferocious मतलब खतरनाक, भयानक। अब इसको आप याद करें कि क्या बताया गया था और कैसे डिग्री चेंज किया जाए और मीनिंग वही रहे, बिना अर्थ में परिवर्तन किए डिग्री बदलकर कैसे यही वाक्य बोला जा सकता है। Right. Next is Australia is the largest island in the world. Australia के साथ एक खासियत है, Australia is a continent also, एक महाद्वीप है और सबसे बड़ा द्वीप भी कहते हैं उसको, सबसे बड़ा द्वीप और एक महाद्वीप। तो वाक्य है यहाँ पे Australia is the largest island in the world. फिर मैं आपको इसका उत्तर दे देता हूँ, no other island is larger than Australia, no island in the world is larger than Australia. Right. तो लार्जर क्या हो गया? सेकेंड फॉर्म, और पहले सेंटेंस में लार्जेस्ट यूज किया है, थर्ड फॉर्म। दोनों वाक्यों के अर्थ वही हैं, जबकि डिग्री अलग-अलग हो गई। तो hope you are understanding the exercise, the purpose. आप प्रश्न समझ रहे हैं। प्रश्न क्या है कि बिना अर्थ को बदले डिग्री बदल कर कैसे वाक्य बनाया जा सकता है। Again next, a wise enemy is better than a foolish brain. A wise enemy is better than a foolish friend. अब इसको बनाइए, a wise enemy is better than a foolish friend. Better कौन सा है? कंपैरेटिव है, कंपैरेटिव है, और कंपैरेटिव है इसलिए दो के बीच में तुलना हो रही है। अब दो के बीच में यदि तुलना हो रही है तो बिना अर्थ चेंज किए हम डिग्री कैसे बदलें, आप सोचिए and do it yourself. Next sentence, I know him quite well. I know him quite as well as you do. I know him quite as well as you do. मैं उसे उतनी ही अच्छी तरह जानता हूं जितना तुम जानते हो। मैं उसे उतनी ही अच्छी तरह जानता हूं जितना तुम जानते हो। हिंदी में क्या होगा? उतनी ही अच्छी तरह जानते हो जितना तुम जानते हो, जानता हूं। मैं उसे तुम्हारे जितना ही जानता हूं, या तुम मुझसे बेहतर नहीं जानते, या मैं तुमसे बेहतर नहीं जानता। इनमें से कोई सा भी रूप आप बना सकते हैं। Next is, no other man was as strong as Bhim. No other man was as strong as Bhim. कोई अन्य आदमी भीम जितना मजबूत, स्ट्रांग नहीं था। मतलब भीम क्या था? भीम सबसे ज्यादा मजबूत था। तो अब सबसे ज्यादा मजबूत कौन सा है डिग्री? सुपरलेटिव, थर्ड डिग्री। सबसे ज्यादा मजबूत के लिए क्या शब्द लेंगे? स्ट्रांगेस्ट। अब स्ट्रांगेस्ट शब्द को लेकर आप वाक्य बनाइए, अर्थ वही रहे जो यहां पर है, no other person is as strong as Bhim. Next sentence, Mount Everest is the highest peak in the Himalayas. ये वाक्य पहले भी बन चुका है, फिर से आपको एक्सरसाइज के रूप में Mount Everest is the highest peak in the Himalaya. Himalaya में माउंट एवरेस्ट जो है सबसे ऊंचा पर्वत है। इसको हिंदी में और दूसरे तरीके से क्या कैसे बोलेंगे? कोई अन्य पर्वत माउंट एवरेस्ट से ज़्यादा ऊंचा नहीं है, ज़्यादा ऊंचा नहीं है। अब इसको आप अंग्रेजी में स्वयं बनाएं, कोशिश करें। You struggle, struggle is the, struggling is the best way. Only when you struggle that you succeed, right? So last sentence is, very few animals are as useful as cow. Very few animals, ये नहीं कह रहा है कि कोई भी एनिमल, ये नहीं कह रहा है कि सभी एनिमल, ये कह रहा है वेरी फ्यू एनिमल, बहुत कम जानवर गाय जितने उपयोगी हैं। मैं फिर से दोहरा दूं, very few animals are as useful as cow. बहुत कम जानवर गाय जितने उपयोगी हैं। हिंदी में क्या बनेगा इसका?
गाय से ज़्यादा उपयोगी बहुत ही कम जानवर हैं। Now you can make some sentence out of it. Try to change the degree without changing the meaning and say the sentence. Okay? अभी तक हमने एडजेक्टिव्स क्या है, उसके टाइप, उसको कैसे तीन उसकी डिग्रीज हैं और कैसे वो बनाया जाता है और उसके क्या नियम हैं, ये देखा। Now we come to an altogether different topic related to adjective. अब हम विशेषण से जुड़े हुए एक बिल्कुल अलग विषय पर आते हैं। विशेषण को कैसे नाउन जैसा उपयोग कर सकते हैं। जब हमने नाउन पढ़ा था संज्ञा, उस समय हमने पढ़ा था कि नाउन को कैसे विशेषण में बदला जा सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे अब हम अब हम पढ़ रहे हैं how adjectives can be used as nouns. It's very simple, but all the same such use makes English more interesting. विशेषण बहुत बार संज्ञा के रूप में उसका प्रयोग होता है, it's very common, but how do we use it? The first rule in general that you can have is व्यक्तियों के वर्ग को प्रकट करने वाले बहुवचक संज्ञाओं के रूप में, व्यक्तियों के वर्ग को प्रकट करने वाले, एक को संज्ञा के रूप में, एक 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 ग्रुप को। उदाहरण के लिए, the cautious are not always coward. Cautious मतलब संभल कर चलने वाला। I am very cautious before I take a decision. I am very cautious, सजग, सचेत, बहुत संभल कर चलने वाला, इसका अर्थ होता है कॉशियस। अब ऐसे व्यक्तियों की श्रेणी को हम क्या बोल देंगे? ये कॉशियस क्या हुआ? वह व्यक्ति बड़ा कॉशियस है, तो क्या है वो? विशेषण हुआ वहां कॉशियस। वह व्यक्ति बड़ा कॉशियस है, बड़ा सजग है, सजग प्राणी है। अब इसको हमको नाउन में बदलना है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो लोग सजग रहते हैं वे लोग बड़े संभल के चलते हैं। तो सजग रहने वालों की एक श्रेणी ही बन गई, एक झुंडी बन गया। The cautious उसको यदि हम बोल दें तो इसका अर्थ होगा वे सब लोग जो सजग रहते हैं, अर्थात ये हो गया नाउन, ये हो गया संज्ञा, एक समूह, एक समुदाय, एक कलेक्टिव नाउन, एक group. The cautious are not always coward. Coward मतलब डरपोक।
जो लोग सजग रहते हैं ना, वो थोड़ा धीरे धीरे कदम फूंक के चलते हैं, थोड़ा संभल के चलते हैं। तो कुछ लोग उसको कहते हैं कि संभल के चल रहा है मतलब बहुत डरता है क्या? ऐसा नहीं है। ये वाक्य यही बताता है कि the cautious, if I am cautious, यदि मैं सजग हूं इसका अर्थ मैं डरपोक हूं, ऐसा ना लिया जाए। दूसरे अर्थों में जो लोग सजग हैं वे लोग डरपोक होते हैं, ऐसा ना माना जाए। तो जो लोग सजग हैं उसके लिए क्या शब्द है? The cautious. That means the cautious people. The cautious people. People noun है, उसका विशेषण है कॉशियस, लेकिन हम पीपल को हटा दिए और केवल दी कॉशियस बोल दिए, इसका मतलब सजग लोग। The rich, the rich behave very differently. The rich know not how the poor live. The rich know not how the poor live. The poor मतलब गरीब लोग, उसमें लोग को हटा दिया गया और केवल गरीब बोला गया। The poor. अमीर लोग में लोग को हटा दिया गया, द रिच पीपल में पीपल को हटा दिया, द रिच लगा दिया। द रिच मतलब अमीर लोग। ADJECTIVE से नाउन बनाना यहाँ सीख रहे हैं, and it is very simple but it's very useful. The English language becomes very rich, ornamented. Ornamented मतलब सजावट की हुई लगती हुई भाषा, तब हम ऐसा, जब हम ऐसा यूज करते हैं तब। विकेड चालाक। The wicked are hated by everyone. Hate करना मतलब नफरत करना, विकेड मतलब चालाक, लोमड़ी जैसी चालाकी, लोगों को रास नहीं आती, पसंद नहीं आती। So the wicked are hated, the wicked people are hated. People को आप हटा दीजिए, द विकेड बोलेंगे, यानी ऐसी जाति प्रजाति, मनुष्यों का ऐसा झुंड जो एक ही तरह का व्यवहार करता है, चालाक हैं, उन्हें हम कहेंगे द विकेड, राइट। तो एक तो नियम यह हो गया कि व्यक्तियों के वर्ग को प्रकट करने के लिए बहुवचन संज्ञा के रूप में, हाँ इसमें यह जरूरी है कि बहुवचन के रूप में यूज, समुदाय का होता है ना, मैंने आपको जैसा बताया समुदाय के लिए ऐसा उपयोग करते हैं, एक के लिए नहीं। नाउ नेक्स्ट इज भाववाचक गुण प्रकट करने के लिए एक वचन संज्ञा, भाववाचक एक वचन संज्ञा। उदाहरण के लिए the future is unknown to us. Future क्या है? भाववाचक संज्ञा, भविष्य। इसको एक वचन के रूप में प्रकट करना। इज है, आर नहीं है। Remember the future is, is singular, एक वचन, एंड फ्यूचर इज भाववाचक संज्ञा, abstract noun. Future is abstract noun. So the future is unknown to us.
Next is he is the lover of beautiful things. He loves beautiful things. He is the lover of beautiful things. अब मैं ब्यूटीफुल थिंग्स में थिंग्स को हटा देता हूँ तो अंग्रेजी बड़ी एक सुंदर हो जाती है। He is the lover of the beautiful, the beautiful. पहले वाक्य में क्या था? He is the lover of beautiful things, the नहीं था। अब मैंने उसको दी लगा दिया, डेफिनेट कर दिया। कैसी चीज़ों का प्यार को प्यार करता है, कैसी चीज़ों को पसंद करता है, सुंदर चीज़ों को। जितनी भी चीज़ें सुंदर हैं उसे पसंद करता है। So he is the lover of the beautiful. तो ये हो गया भाववाचक संज्ञा से ADJECTIVE को भाववाचक संज्ञा में कैसे बदलते हैं, राइट। नेक्स्ट इज, कुछ ADJECTIVE ऐसे हैं जो वास्तव में संज्ञाएँ बन जाती हैं और दोनों वचन में उसका उपयोग होता है। दे रियली बिकम नाउन्स। उदाहरण के लिए जैसे हम उनके नाम लें, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से ऑस्ट्रेलियंस, ऑस्ट्रेलियन मतलब जो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के हैं। और एक वचन में भी होता है, he is an Australian and Australians are welcome in India, Australians are very good at cricket. तो ये हो गया आपका ऑस्ट्रेलियन जहाँ विशेषण है, he is Australian by birth, ये तो विशेषण हुआ। अब इसको हम नाउन भी बना दिए, एक वचन में भी नाउन, बहुवचन में भी noun. This is what you have to understand. Australian Australians, Canadian Canadians, Indian Indians, Italian Italians etcetera. So कुछ विशेषण वास्तव में संज्ञाएँ हो जाती हैं और इनका उपयोग हम एक वचन बहुवचन दोनों में करते हैं, right. Next is some are denoting persons. कुछ ऐसे होता है जो व्यक्तियों को दिखाता है। टू डिनोट मतलब इशारा करना, दिखाना। ये क्या है? विशेषण जो व्यक्तियों की ओर इशारा करता है और संज्ञा हो जाता है। जैसे you are junior to me, junior मतलब छोटा, आप मुझसे छोटे हैं, तो छोटा यहाँ क्या है? विशेषण है। लेकिन the juniors are coming today to meet me, the juniors मतलब मेरे से छोटे लोगों का पूरा समूह आज मुझसे मिलने आ रहा है। तो व्यक्तियों को जो झुंड को बताता है, juniors, seniors, inferiors, superiors, criminals, elders, minors, ये जो शब्द हैं सारे, ये व्यक्तियों के समूह को बता रहा है। और क्या बन गया है ये? संज्ञा बन गया। जूनियर मतलब छोटा, इंफीरियर मतलब उससे नीचा, सुपीरियर मतलब उससे बेहतर, क्रिमिनल्स माने अपराधी, एल्डर यानी बड़ा, माइनर माने 18 से कम का। अब 18 से कम के एक लड़का यानी माइनर और minors. This hostel accommodates all minors. इस हॉस्टल में 18 साल के सब बच्चे, 18 साल से कम उम्र के बच्चे रहते हैं। ऐसी एक शब्द है सैवेज। सैवेज मतलब बहुत खतरनाक, सैवेज बहुत बुरा व्यवहार, सैवेजरी बहुत बुरा व्यवहार। तो द सैवेज मतलब ऐसे लोग जो बहुत दरिंदता का व्यवहार करते हैं, उनके झुंड को कह दिया द सैवेज. क्रिमिनल्स को कह दिया, क्रिमिनल से बना criminal, he is criminal by nature. Criminal यहाँ ADJECTIVE है, लेकिन क्रिमिनल्स यदि कह दिया तो अपराधियों का गुट, अपराधियों का झुंड। और अपराधियों का झुंड क्या है? नाउन है, संज्ञा है। तो कुछ विशेषण वास्तव में संज्ञाएँ बन जाती हैं प्रॉपर नाउन से, कुछ विशेषण व्यक्तियों के झुंड को बताती हैं और इसलिए वो नाउन बन जाती हैं। ऐसे ही कुछ वस्तुओं को बताती हैं, कुछ ADJECTIVE जो हैं वो वस्तुओं को बताते हैं। I know your secret, मुझे तुम्हारा रहस्य मालूम है। रहस्य क्या है? ADJECTIVE है। I know your secret, मुझे तुम्हारा रहस्य मालूम है। The secrets are not to be told, the secrets are not to be told, रहस्यों को बताया नहीं जाता। अब देखिए यहाँ रहस्यों, रहस्य विशेषण है और रहस्यों संज्ञा बन गया, संज्ञा में उसको बदल दिया। कोई वस्तु है ये, कोई जीव नहीं है, तो वस्तुओं को हम बदल सकते हैं। Liquids, this is in liquid form, ADJECTIVE है। This is in liquid form, ये ADJECTIVE हुआ, लिक्विड यहाँ पे पानी के रूप में है। अब इसको हम संज्ञा बना दिए, the liquids are, the liquids get evaporated, liquid जो हैं वो भाप बन जाती हैं। तो ऐसे में हम क्या बोलेंगे? The liquids, the liquids, the solids. Valuable मतलब क्या होता है? वैल्यूएबल आपने सुना होगा जरूर, लेकिन ध्यान नहीं दिया होगा। वैल्यूएबल मतलब बहुमूल्य। आपने मुझे बड़ा वैल्यूएबल एडवाइस दिया है, आपने मुझे बहुत, आ, कीमती बहुमूल्य हिदायत दी है, एडवाइस दिया है, राय दी है, बहुमूल्य राय, वैल्यूएबल एडवाइस। अब यदि वो वहाँ पे एस लगा दें तो वो नाउन हो जाता है। वैल्यूएबल्स, वैल्यूएबल्स मतलब कीमती चीजें।
When I leave my house, when I go out of my house for three days, I keep all my valuables in my sister's house. When I go out of my house for more than one day, I keep all my valuables in my sister's house. मैं अपने सारे जो महँगी कीमती सामान है, सोना, जवाहरात, पैसा, कैश आदि जो भी है, वो सब मैं अपनी बहन के यहाँ रखता हूँ। तो देखिए वैल्यूएबल ADJECTIVE है और बहुवचन में एस लगाया तो वैल्यूएबल्स यानी नाउन हो गया। There are many word which become noun with addition of S against an adjective and have totally different meaning. Have totally different meaning also. Valuables का मीनिंग देखिए बदल गया पूरा। सॉलिड और लिक्विड तो ठीक है, सीक्रेट भी वही रहा, बट वैल्यूएबल्स का अर्थ पूरा बदल गया। So we are talking about how adjective becomes noun with some addition, some change. अभी जो हमने उदाहरण देखे उसमें हमने देखा कि कैसे एस लगाने से संज्ञा बन जाता है विशेषण, और एक उदाहरण हमने वैल्यूएबल्स का भी देखा कि एस लगाने से उसका अर्थ भी बदल गया। इन अदर वर्ड, यदि कुछ विशेषणों का संज्ञाओं में आपको प्रयोग करना है, if you want to use few adjectives as nouns, just make it plural. केवल बहुवचन कर दीजिए तो वो संज्ञा हो जाएगा। जैसे वैल्यूएबल का वैल्यूएबल्स हो गया। इन अदर वर्ड, कुछ विशेषणों का संज्ञाओं के रूप में केवल बहुवचन में प्रयोग होता है, जैसे मैंने बताया वैल्यूएबल्स। ऐसी एक शब्द है बड़ा कॉमन है, ईटेबल्स। ईटेबल मतलब क्या होता है? ईटेबल, एस नहीं। This vegetable is not eatable, खाने लायक नहीं, खाया नहीं जा रहा है, खाया नहीं जा रहा, नॉट ईटेबल। और ईटेबल्स मतलब क्या हुआ? एस लगा तो बहुवचन हो गया, तो ईटेबल्स मतलब खाने वाली चीजें। I have brought too many eatables today, मैंने बहुत सारी खाने वाली चीजें लाई हैं। तो ये देखिए खाने वाली वस्तुएँ संज्ञा हो गया, और ईटेबल जो था वो क्या, इट इज नॉट ईटेबल, खाने लायक नहीं है। The preparation is not good, it is not eatable, वहाँ एस नहीं लगा। वैल्यूएबल्स का मैंने आपको पहले ही बताया कि वैल्यूएबल में एस लगाया तो इसका मतलब बहुत था। स्वीट, You are going to the market to buy sweet और sweets. You are going to market to buy sweets, remember बहुवचन में ही होता है। यदि आप बोलेंगे कि मैं बाजार मीठा खरीदने जा रहा हूं तो गलत है। कुछ मीठी चीज खरीदने जा रहे हैं ऐसा उसका मीनिंग होगा और वो सेंटेंस बनेगा I am going to the market to buy some sweet, something sweet. वहां विशेषण है, लेकिन I am going to market to buy sweets मतलब मिठाई। स्वीट्स यानी क्या हुआ? जिसमें मिठास है, मिठाइयाँ। मिठाइयाँ क्या हैं? नाउन, राइट। मिठाइयाँ नाउन हुआ और मिठा मिठास क्या हुआ? विशेषण। स्वीट यानी मिठास, वैल्यूएबल मतलब बहु कीमती, बहुमूल्य, ईटेबल मतलब खाने लायक। लेकिन ईटेबल्स यानी खाने वाली चीजें, वैल्यूएबल्स यानी कीमती सामान और स्वीट्स यानी मिठाइयाँ। तो ये केवल एस लगाने से देखिए कैसे विशेषण संज्ञा में बदल गई, और वो भी बहुवचन। ये बहुवचन में ही होगा, इसको आप याद रखिएगा।